नमस्कार दोस्तों, इस विडियो में हम दिसकस करेंगे कि ग्लूसेंस M टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है, ग्लूसेंस M टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और ग्लूसेंस M टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिसकस करेंगे कि Glucane M Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Glucane M एक ब्रेंड नेम है Glucane M Tablet के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है Glucane M Tablet के अंदर सौन्थ कंपोजीशन ग्लिमेपिराइड और मेटफोर्मिन होता है जब किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल किसी एक दवा से नियंतरन में न हो रहा हो तब डॉक्तर दो दवाओं के कॉंबिनेशन वाली Glucane M Tablet को लेने की सला दे सकता है Glucane M Tablet का उप्योगर टाइप टू डाइबिटीज में ब्लड शुगर के लेविल को नियंतरन में करने के लिए किया जाता है Glucane M Tablet शरीर में ब्लड शुगर के लेविल को कम करती है शरीर में शुगर के लेविल को नियंतरन में रखना बहुत ही जरूरी होता है क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेविल ज्यादा रहने की वज़़ से किड्नी डैमेज हो सकती है, आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है और शरीर की नसे डैमेज हो सकती है, इसलिए शरीर में शुगर के लेविल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है। खाना खाने के दो घंटे बाद एक नोर्मल व्यक्ती का ब्लड शुगर लेविल एक सौ चालीज से कम होता है। खान पान में बदलाव करके ब्लड शुगर लेविल को नियंत्रण में किया जा सकता है। यदि किसी व्यक्ती का ब्लड शुगर लेविल 200 से ज्यादा है, तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ती को डाइबिटीज की समस्या है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में ग्लूसेंस एम टाबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों मे ग्लूसेंस एम टाबलेट की वज़ह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे दस्त होना, उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना, वजन का बढ़ना, भूप कम लगना, मुंग के स्वाद में बदलाव होना, कमर में दर्ध होना, पेट में दर्ध होना और सिरदर्ध होना आदी साइड इफेक्स ग्लूसेंस एम टाबलेट की वज़ह से हो सकते हैं। इसके अलावा ग्लूसेंस एम टाबलेट की वज़ह से शरीर का ब्लड शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम भी हो सकता है। अब हम डिसकस करेंगे की ग्लूसेंस एम टाबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। Glucens M tablet को सुबह breakfast के समय खाना खाते समय बीच में लेना रेक्मेंडेड होता है। या Glucens M tablet को खाना शुरू करने से तुरंट पहले लेना रेक्मेंडेड होता है। आम तौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर शुरूात में Glucens M1 tablet को दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सलाह देते हैं। लेकिन शरीर में ब्लड शुगर की गंभीरता ज्यादा होने पर डॉक्तर दोज को बढ़ा कर Glucens M2 tablet को भी दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सलाह दे सकते हैं। Glucens M tablet को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना चाहिए। Glucens M tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और शरीर में ब्लड शुगर के लेविल की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है। इसलिए आपको Glucens M tablet को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की Glucens M tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रन में करने के लिए आपको Glucens M tablet के साथ साथ regular exercise करनी चाहिए। चिंता वद तनाव से बचना चाहिए, परियाप मात्रा में नींद लेनी चाहिए। और यदी आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो वजन को कम करना चाहिए। टाइप 1 diabetes होने पर, कोई surgery होने पर, diabetic coma होने पर, और diabetic ketosis होने पर Glucens M tablet को लेना recommended नहीं होता है। Blood Sugar बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको Glucins M Tablet को लेने के बाद खाने को स्किप नहीं करना चाहिए और आपको Glucins M Tablet को लेने के बाद आपको अपने regular schedule पर खाने का सेवन करना चाहिए Pregnant महिलाओं में Blood Sugar के लेविल को नियंतरन में करने के लिए इंसुलिन को ही सबसे सुरक्षित माना गया है Pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Glucins M Tablet का सेवन करना recommended नहीं है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सबस्क्राइब कर लेना और अगर आपका Glucins M Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुच सकते हैं